हेलो फ्रेंट स्वागतमर जीएसम राकेश हैंपर तो फ्रेंट यहां पर मैंने एक वीडियो बनाया था आरपेमबी अपडेट के बारे में जो कि एजी जेटाइक में आया था तो यहां पर कुछ लोग की कमेंट आये थे कि वो बोल रहे थे कि आरपेमबी क्या है और इसके क अगर कि एपडेट आता है तो मैं बिद्प्रैक्टिकल की बना दूंगा नहीं तो मैं किसी फ्रेंट से एक आरपेमबी लेक्राइस के वीडियो बना दूंगा तो यहां पर सबसे पहले जान लेते हैं अरपेमबी क्या है तो अगर हम सरळल भाँ सामें बात करें तो यहां पर RPMB एक EMC और CPU के बीच में code होता है उसको हम RPMB कहते हैं और CPU उस code को count करता है और वो code match खाता है EMC और CPU से उसके बाद set पूरा on होता है अगर आपने notice किया हूँ MI के phone में अगर हम same model से EMC निकाल के लगाते हैं बट वो phone पूरा on नहीं होता है कभी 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 कभ करता है कभी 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 करता है बार बार तो कुछ इस तरीके की problem आती है जब तक हम किसी phone का EMC प्लस यहां पर CPU चैंज नहीं कर देते हैं same code को तो वो phone on नहीं होता है तो यह RPMB वो यहीं है जो RPMB वो EMC और CPU के बीच में code होता है और CPU उस code को count करता है तो जैसे ह होता है और set पूरा on हो जाता है अगर वो code match नहीं होता है हम किसी same model में से भी EMC लिकाल के लगाते हैं तो वो code change हो जाता है और CPU count करता है तो वो code अलग होता है इसलिए वो phone पूरा on नहीं होता है और कुछ ना कुछ problem करने लगता है तो यहां पर आपको यह तो समझ में आग होती है कई परकार की ब्रांड की EMC लगी होती है जैसे कि SK Hynix हो गया Macron हो गया Samsung हो गया और तोसीवा संडेक्स बहुत साइक कंपनी की यहां पर EMC लगी होती है तो यहां पर जो SK Hynix और Macron की यह दो चिप होती है EMC होती है जिए Chinese EMC हैं और यह बहुत जादा खराब देख करने के लिए मिलती हैं तो उस टाइम यहां पर क्या होता है कि हम कंपेटेबल एक Samsung का EMC करके हम उस सेट में अपग्रेट कर सकते हैं तो यहां पर जो कंपेटेबल EMC है वो Samsung की लगा सकते हैं और जो अपडेट आया है आर्पियम्वी क्लीन का वो सिर्फ Samsung की EMC पर ही आया है क्यों यहां पर जो Samsung की EMC पर तो यहां पर जो Samsung की EMC होती है वो काफी powerful होती है उसमें बहुत कम problem आती है EMC की तो यहां पर Samsung की इसलिए यहां पर IC यहां पर एड हुआ है RPM बी तो यहां पर जो RPM वो हम सिर्फ Samsung का ही कर सकते हैं और उसे हम RPM क्लीन करने के बाद हम किसी भी MI के phone फॉन में या फिर अधर्वांड के फॉन में लगते हैं ठो यहांपर जो प्राबलम आती है नाइन डवल यूरो एकी यह फिर या फिर के या फिर लिवट प्र Раз को इस तरह की की प्राफ़र वाती हैं तो और प्राफ़ क्लिन के बात नहीं आने वाली है तो यहां पर जो benefit है वो यही है कि हम किसी भी eMMC को अगर हम आरपीम में क्लिन करके लगा देते हैं तो वो किसी भी फॉर्म में match हो जाएगी उसकी जो hardware code होता है CPU eMMC के बीच में तो वो match हो जाएगा क्यों हो जाएगा अगर हम एक सिद्दान्त दें आपको तो अगर किसी फॉर्म में इसकी लॉक लगा होता है और इसे हम on करते हैं तो वो जब तक इसकी लॉक अनलॉक नहीं कर पाते हैं तो वो पूरा on नहीं हो पाता है उसके जो फीचर है connection है वो open नहीं होते हैं अगर हम इस फॉर्मेट को लोग है और पूरा on हो जाता है उसी तरिक화 से 7 ta का जो कोड है बो से हम अनलॉक कर देते हैं कर देते हैं किरीन कर देते हैं उसके code ना होने के कारण वो CPU महाँ पर match कर लेता है और set में जो problem आती हैं वो problem EMC, RPMB clean के बाद नहीं आती हैं तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा जो RPMB वो क्या है और इसके benefit क्या है नहीं तो आपको जो RPMB clean नहीं करते हैं तो हम किसी भी सेम मौल से EMC और उसका CPU change करना पढ़ता है उसके बाद ही वो phone problem ठीक होती है अगर हम RPMB clean कर देते हैं तो आपको CPU change करने की जरूत नहीं पढ़ने वाली है तो यहीं कुछ benefit है RPMB clean का और इस पर हम बहुत जल्द एक वीडियो लेके आएंगे bit practical के और MI के phone पर ही हम bit practical करने वाले हैं तो यह जानकर आपको कैस यहां पर बता देंगे उस problem की जो आपकी समझ में नहीं आया है तो आसा करते हम वीडियो पसंद आए यह फ्रेंट वीडियो पसंद आए वीडियो करते ना लाइक चैंपें यह तो चैंक को कलेना सब्सक्राइब तो मिलतें किसी नए श्ट वीडियो में थैंक पर झाउ ठतना सब्सक्दियो नए झनाए ऊज्टेकर सब्सक्षाइब झाल झाल